Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर वन, जो कि है एक्सरसाइज 3.8 का class eighth R D Sharma book से। तो इस क्वेश्चन में काफ़ी क्वेश्चंस दिए हुए हैं, almost 20 questions. Find the square root of each of the following correct to three places of decimal. मतलब कि इन सभी का हमें स्क्वायर रूट निकालना है, लेकिन केवल थ्री प्लेसेस ऑफ डेसिमल तक निकालना है। तो थ्री प्लेसेस ऑफ डेसिमल निकालने का मतलब क्या है, तो जैसे जैसे हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे वैसे आपको समझ में आ जाएगा बिल्कुल कि क्या मतलब इसका है। लेकिन इसको हम सॉल्व करने से पहले थोड़ा सा प्रीलिमिनरी आपको नॉलेज में देना चाहता हूँ कुछ, जो कि काफ़ी हेल्पफुल होगा क्वेश्चंस को समझने में। देखिए यहाँ पे फाइव है, तो हमें देखिए क्या करना होता है ना, इसमें पेयर बनाना पड़ता है, क्योंकि डेसिमल के बाद हमें निकालना है तो मतलब कि जीरोज बढ़ाने पड़ेंगे। तो कैसे हम पेयर बनाएंगे डेसिमल के राइट में और डेसिमल के लेफ्ट में, ये समझ लीजिए पहले। तो जैसे कि डेसिमल है और कोई नंबर होता है, जैसे कि टू वन सिक्स मान लीजिए यहाँ पर है, और यहाँ पर है फाइव वन थ्री, मान लीजिए ये ये आपका जो है नंबर है six hundred twelve point five one three. इसका आप, आपको निकालना है स्क्वायर रूट। तो ये आपको पेयर बनाना पड़ेगा। पेयर बनाने के लिए जो तरीका होता है वो ये होता है कि डेसिमल के राइट साइड में बिल्कुल अलग तरीके से हम पेयर बनाते हैं और डेसिमल के लेफ्ट साइड में अलग तरीके से, मतलब कि बिल्कुल सेपरेटली हम ट्रीट करते हैं। जैसे कि डेसिमल के लेफ्ट साइड में रहेगा तो ट्वेल्व का हम बना लेंगे एक पेयर, और सिक्स जो सिक्स का पेयर नहीं बन पाएगा तो सिक्स का हम ऐसे रख देंगे। मतलब लेफ्ट में जैसे आप किसी नंबर का बनाते हैं वैसे बनाएंगे, क्योंकि एक नंबर है ये, और ये डेसिमल के बाद जो है वो डेसिमल के नंबर्स हैं, इसलिए इसका थोड़ा सा अलग तरीके से हम बनाएंगे। देखिए यदि यहाँ पर आठ नंबर ऑफ टर्म्स रहेंगे तो एक जीरो बढ़ा करके पेयर बनाएंगे, ठीक है। जैसे कि फाइव वन थ्री कितने हैं, एक, ये वन टू थ्री है ना, तीन है यहाँ पर। तो हमें करना क्या होगा, यहाँ पर यहाँ पर हमें एक जीरो बढ़ाना पड़ेगा यहाँ पर, और फिर यहाँ पे फोर डिजिट्स आ चुके हैं, तो अब यहाँ पर इधर से लेफ्ट साइड से, ठीक है, सॉरी राइट साइड से आप पेयर बना देंगे, तो वन और ये टू। तो मान लीजिए कि सिक्स हंड्रेड ट्वेल्व पॉइंट, मान लीजिए ये होता सिक्सटी टू, ये इवन नंबर ऑफ टर्म्स हैं, तो बिल्कुल यहाँ पेयर बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यदि जीरो उतारने रहेंगे तो आपको जीरो के पेयर यहाँ पे बना करके रखने पड़ेंगे, चाहे जितना आप चाहें उतना रख सकते हैं नीचे उतारने के लिए, ठीक है। ठीक है, तो जैसे जैसे हम लोग सॉल्व करेंगे वैसे आपको समझ में आ जाएगा कि ये सच में ऐसे किया जा रहा है, और यही मतलब कि रूल है, ये आपको बिल्कुल ही मेमोराइज कर लेना चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट। तो यहाँ पर लिख देते हैं पहले फाइव, ठीक है। तो फाइव आपको डेसिमल में निकालना है, लेकिन थ्री प्लेसेस तक निकालना है। तो देखिए जब भी आपको थ्री प्लेसेस तक निकालना हो स्क्वायर रूट, तो फोर प्लेसेस तक निकाल करके हम राउंडिंग ऑफ करते हैं, ठीक है। तो हमेशा हम यहाँ पर फोर प्लेसेस तक निकालेंगे और उसके बाद से जो फोर्थ प्लेस का जो डिजिट रहेगा उसके हिसाब से हम क्या करेंगे, राउंडिंग ऑफ करेंगे। तो राउंडिंग ऑफ जैसे करते हैं मैं बता दूंगा वहाँ पर जहाँ पर आएगा, ठीक है। तो अभी फाइव का हम स्टार्ट करते हैं। देखिए फाइव के यहाँ पर डेसिमल नहीं दिया हुआ है, लेकिन हमें डेसिमल खुद लगाना पड़ेगा। तो फाइव के आगे जो है डेसिमल होता है, मतलब किसी भी नंबर के यदि कोई नंबर दिया हुआ है, इसमें सिक्स दिया हुआ है और कोई पूछे कि इसके इसके पास डेसिमल किधर है, तो इसके जस्ट राइट साइड में डेसिमल होता है, वो छुपा हुआ रहता है, ठीक है, लेकिन रहता है। यहाँ पे दो जीरो बना करके हम यहाँ पेयर बना सकते हैं, फिर यहाँ दो जीरो बढ़ा करके हम पेयर बना सकते हैं आराम से, चाहे जितना जीरो जब लेना चाहें ले सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम फोर जीरोज के जो है फोर पेयर्स ले रहे हैं, क्योंकि हमें फोर डेसिमल प्लेसेस तक निकालना है आपको स्क्वायर रूट, क्योंकि थ्री प्लेसेस पूछा है लेकिन हमें चार को निकालना पड़ेगा ताकि राउंडिंग ऑफ कर सकें। अब चलिए, अब डेसिमल के राइट साइड में तो हमने पेयर बना दिया जीरो जीरो का, और फाइव का जो है हम अकेले बनाएंगे क्योंकि अकेले है ही ये फाइव, क्योंकि डेसिमल के लेफ्ट साइड में जैसे नंबर का हम करते हैं वैसे ही करेंगे। तो फाइव अकेले है तो फाइव को अकेले बना देंगे। तो सबसे पहले हम फाइव में ले जाएंगे तो टू से पहले ले जाते हैं, क्योंकि टू टू जा फोर, मतलब जिससे हम ले जाएंगे उसी से मल्टीप्लाई करके ले जाएंगे, ठीक है, स्क्वायर करके उसका। तो टू का स्क्वायर करने से बेहतर है कि टू से टू में मल्टीप्लाई कर दीजिए, है कि नहीं। तो यहाँ पे दिखेगा भी आपको कि क्या हो रहा है यहाँ पर। ठीक है, टू टू जो फोर, यहाँ रख देंगे फोर, और जो आंसर आ रहा है यहाँ पे टू से पहली बार ले गए थे, टू यहाँ रख देंगे। अब यहाँ माइनस करेंगे तो फाइव में से फोर जाएगा तो क्या आएगा, वन आएगा, ठीक है। और डेसिमल इसके बाद है और उसके आगे वाले क्या है, डबल जीरोज़ हैं, तो ये डबल जीरोज़ को आप उतारते हैं। देखिए जब उतारेंगे नीचे तो जो पेयर्स में नंबर्स होते हैं उन्हीं को ही उतारते हैं, तो जीरो जीरो जो है आप उतार लेंगे हम, तो वन हंड्रेड आ गया। और इन दोनों को ऐड कर देते हैं, मीन्स टू और टू क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। ऐड करना है, ना कि मल्टीप्लाई मत करिएगा, बिल्कुल ऐड करना है इधर। तो टू प्लस टू क्या हो जाएगा, फोर। अब करना क्या है कि देखिए जब डेसिमल के राइट साइड वाले जीरोज़ के पेयर्स को उतारे हैं आप, तो टू के आगे यहाँ पर भी डेसिमल लगा लेंगे, क्योंकि अब डेसिमल के आगे वाले डिजिट्स यहाँ पे उतारे हैं, ठीक है, ओके। अब ये देखेंगे कि फोर से ये कितनी बार जाएगा, तो ये चेक करने के लिए हमें टेन में डिवाइड करना पड़ता है फोर से। तो फोर से चेक करिए, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो दो टू टाइम्स में चला जाएगा बिल्कुल। तो टू यहाँ रखिए और टू से ही मल्टीप्लाई करिए, ठीक है। टू टू जा क्या हो जाएगा, फोर, फोर यहाँ रखिए और टू फोर जा एट। अब यहाँ से माइनस कर लीजिए तो यहाँ हो जाएगा टेन, टेन में सिक्स जाएगा, फोर जाएगा सिक्स, और यहाँ पे हो जाएगा नाइन, नाइन में से एट जाएगा वन, मतलब सिक्सटीन आ गया। अब जो इसके आगे वाले जो जीरोज हैं, मतलब ये इसको उतार लेंगे, और देखिए टू टाइम्स दो बार गया था फिर से, तो यहाँ पे टू हम रख देंगे। तो जैसे जैसे मतलब जाता रहेगा वैसे वैसे हम सॉल्व करके रखते जाएंगे, ठीक है। और यहाँ भी ऐड कर देंगे, टू टू क्या हो जाएगा फोर, और ये फोर तो है ही।
ठीक है, केवल यहाँ पे ऐड करना है, मतलब 42 में 2 ऐड करेंगे 44 आएगा। अब यहाँ पर ले जाएंगे 1600 में 44 से, तो यहाँ पे जिस नंबर से ले जाएंगे यहाँ पर रख करके उसी से मल्टीप्लाई करेंगे इन सभी में और यहाँ इसके नीचे रख देंगे। तो देखिए ये कैसे पता करेंगे कि कौन सा यहाँ पे डिजिट होगा, तो 4 का टेबल पढ़ेंगे और देखेंगे 16 कितनी बार में आ रहा है। ठीक है, हमेशा दो डिजिट को देखते रहिए कि वो कितनी बार में ये पहला वाला डिजिट से जाएगा, और जितनी बार में जाता है, माने मैक्सिमम जितनी बार में जा सकता है उतना हम ले जाते हैं। तो फोर फोर या सिक्सटीन, मतलब फोर टाइम्स चला जा रहा है, लेकिन ये फोर्टी फोर है तो फोर टाइम्स में नहीं जा पाएगा, थ्री टाइम्स में जरूर चला जाएगा। तो यहाँ पे हम ले जाएंगे थ्री टाइम्स, तो नीचे भी थ्री रख देते हैं, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा twelve, two one carry over and three four जा ट्वेल्व एंड वन थर्टीन, इतना आ गया। ये थ्री टाइम्स गया है तो यहाँ पर रखेंगे थ्री। अब यहाँ पर माइनस कर लेंगे तो ये हो जाएगा वन, नाइन में से टू जाएगा सेवन, और यहाँ फाइव बचा, फाइव में से थ्री जाएगा टू, टू सेवन वन, और यहाँ ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा सिक्स, और ये हो जाएगा फोर, और ये फोर। क्लियर। अब यहाँ पर क्या होगा, टू सेवेंटी वन हो गया। अब इसके आगे जो है ये इस वाले पेयर को हम उतार लेंगे और अब चेक करेंगे कितनी बार जाएगा। तो फोर का टेबल पढ़ेंगे इस तरीके से कि ट्वेंटी सेवन देखेंगे कितनी बार में आ रहा है। ठीक है, बस ऐसे ही आपको सोचना है, तभी आपको पता चल पाएगा कि यहाँ पर कौन सा मतलब कि डिजिट होगा। तो फोर से पढ़ेंगे तो फोर सेवन जो होता है ट्वेंटी एट, जो कि अधिक हो जाएगा, तो हम सिक्स टाइम्स में चला जाएगा, तो हम यहाँ पर ले जाएंगे सिक्स टाइम्स। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स का six, three carry over and four six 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 जा thirty six and three thirty nine का nine, three carry over and six four जा twenty four, twenty four and three twenty seven और ट्वेंटी सेवन का seven, one two carry over and six four जा twenty four and twenty six, two carry over again. Okay, अब यहाँ माइनस करेंगे तो सॉरी टेन में से सिक्स जाएगा फोर, यहाँ हो जाएगा नाइन में से जीरो हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा जीरो तो टेन हो जाएगा, टेन में सेवन जाएगा थ्री, उसके बाद यहाँ बचा सिक्स, जीरो जो होंगे यहाँ पे जीरो हो गया। ठीक है, थ्री हंड्रेड फोर बचा। अब इसके लास्ट वाले को उतारेंगे और देखिए सिक्स टाइम्स गया था तो यहाँ पर लिख देंगे सिक्स और ये डबल जीरो हम यहाँ पे उतार लेंगे। ठीक है, यहाँ पर ऐड कर लीजिए सिक्स सिक्स क्या हो जाएगा ट्वेल्व का टू हो जाएगा, सिक्स वन सेवन हो जाएगा, यहाँ पे फोर फोर हो गया। अब यहाँ पर लास्ट हमने उतार लिया है, तो देखिए यहाँ पर देखिए फोर डिजिट है और यहाँ भी टू टू फाइव डिजिट का नंबर है। ठीक है, यदि आप यहाँ वन भी लेते हैं तब भी इससे ज़्यादा आ जाएगा। इसका मतलब कि आपको अब यहाँ पर जीरो बढ़ाना पड़ेगा और यहाँ पर अलग उसके आगे वाले पेयर को उतारना पड़ेगा, फिर आप ले जा सकते हैं। और वन से मल्टीप्लाई करके ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, forty four thousand seven hundred twenty one आएगा यहाँ पे, और ये क्या है थर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड है, तो बिल्कुल ये छोटा है इससे, तो वन से भी नहीं जा पा रहा है, तो जीरो से तो ले, ले जाना नहीं होता है। तो करेंगे कि यहाँ पर क्या तरीका है इसको सॉल्व करने का, वो ये है कि इसका जो आगे वाले जो पेयर हैं उसको हम उतारेंगे फिर से, लेकिन जब इसको उतारेंगे तो अभी तो ले नहीं गए हैं, इसीलिए हम यहाँ पे जीरो बढ़ा लेंगे यहाँ पर, और यहाँ भी जीरो बढ़ा लेंगे, दोनों जगह बढ़ाएंगे, एकदम याद रखिए, यहाँ भी जीरो बढ़ाएंगे एक और यहाँ भी जीरो बढ़ाएंगे, फिर उसके बाद से ये जीरो उतार सकते हैं।
तब जा कर के हम ले जा पाएंगे। जीरो अब अब बढ़ गया यहाँ पर, अब जो है हम ले जा पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए two two four and two six and seven, seven digits का नंबर हो गया है और ये फाइव ही है, मतलब कि अब किसी नंबर से ले जाएंगे तो बिल्कुल जा सकता है। ओके, तो सिक्स से ले जाते हैं, सिक्स से मल्टीप्लाई करके जाएंगे, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स का six, three carry over six thirty six हो जाएगा यहाँ पे, सिक्स टू जा twelve, one carry over six four seven जा forty two, forty two and forty three, four carry over and six four जा twenty four and four twenty eight, eight two carry over, six four जा twenty, twenty four and two twenty six. तो अब देखिए इससे ये कम है बिल्कुल ही और सिक्स टाइम्स में चला गया है। तो कहने का मतलब कि इसको सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पर, और नहीं सॉल्व करेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमें ये जो लास्ट, ये जो फोर्थ डिजिट है, मतलब फोर्थ डिजिट मिल गया है बिल्कुल, लेकिन इसका आगे वाला भी डिजिट मिल चुका है सिक्स, तो हमें इस सिक्स की जरूरत नहीं पड़ेगी। फाइनली हमें किस केवल ये जीरो की जरूरत पड़ेगी, और हमने फोर डिजिट का मतलब कि नंबर यहीं पर निकाल लिया था। तो खैर मैंने फाइनली यहाँ पर थोड़ा सा एक और स्टेप आगे बढ़ चुके हैं, लेकिन ये करना नहीं था। फाइनली हमारा इतना आ चुका है, मतलब कि हम यहाँ पर ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे डॉट डॉट आपको लगाना पड़ेगा, क्योंकि इसके आगे भी बहुत सारे डिजिट्स आ सकते हैं और इन्फाइनाइट तक आते रहेंगे। मतलब आप यहाँ पे कहीं भी टर्मिनेट नहीं होता ये, क्योंकि ये इरेशनल नंबर है, ठीक है। अब इसी को हम राउंडिंग ऑफ करेंगे only to three places of decimal, मतलब कि वन टू थ्री, केवल इस सिक्स तक ही करेंगे। तो देखिए जब सिक्स प्लेसेस ऑफ डेसिमल तक ही आपको राउंडिंग ऑफ करना है, तो इस थ्री डेसिमल के बाद वाला जो चौथा डिजिट है वो देखिए कि फाइव से लेस है या फाइव से एबव है, मैंने फाइव से मोर है या फाइव से लेस है। तो ये देखिए जीरो है, जीरो है तो फाइव से क्या है, लेस है। यदि फाइव से लेस रहेगा तो उसके लेफ्ट वाले डिजिट में मतलब सिक्स में हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, मतलब कि वन ऐड नहीं करेंगे। लेकिन यदि यहाँ पे जीरो नहीं होता बल्कि फाइव से एक अधिक नंबर होता तो हम सिक्स की जगह पे सेवन कर देते। Five is approximately equal to two point two three. खैर यहाँ पर जीरो है, यदि फाइव, फाइव से ऊपर कोई नंबर होता तो यहाँ लिखते सेवन, लेकिन यहाँ पे जीरो है, लेस देन फाइव है, इसलिए हम क्या करेंगे, कुछ भी चेंज नहीं करेंगे सिक्स में, और हमारा आंसर हो जाएगा two point two three six. This is your answer. Second है सेवन, सेवन के आगे डेसिमल बढ़ाएंगे और जीरोज के डबल पेयर्स हम बढ़ाते जाएंगे, वन टू थ्री फोर। इस सेवन का तो डेसिमल के लेफ्ट साइड में है तो एक ही लगेगा, ठीक है। हमें सेवन में पहले ले जाना है तो सेवन में ले जाएंगे, आप टू से ही ले जा सकते हैं क्योंकि थ्री थ्री जा नाइन हो जाता है। टू रखेंगे और यहाँ टू रखेंगे, टू टू जा फोर, यहाँ रख के माइनस करेंगे, यहाँ मिल गया आपको थ्री, और इसके आगे वाले डिजिट्स को उतार देंगे। देखिए यहाँ टू से ले गए थे तो यहाँ पे टू रख देंगे, और डेसिमल के बाद वाले को हम जीरो का पेयर जो है यहाँ पे उतार रहे हैं तो टू के आगे डेसिमल बढ़ा देंगे और इन दोनों को ऐड कर देंगे, मिलेगा फोर, करेक्ट। यहाँ पर ले जाएंगे किसी नंबर से तो फोर का टेबल पढ़िए, देखिए कि थर्टी कितनी बार में आ रहा है, तो फोर सेवन या ट्वेंटी एट होता है, तो सेवन टाइम्स में चला जा रहा है। तो let us check that seven times में आ जाएगा, सेवन सेवन फोर्टी नाइन का nine, four carry over and seven four twenty eight and four thirty two हो जाएगा, नहीं जा पाएगा। इसका मतलब कि हम करेंगे सिक्स से, तो सिक्स से चला जाएगा डेफिनेटली, और सिक्स से थर्टी सिक्स का six, three carry over and सिक्स फोर जा twenty six twenty four twenty four and three twenty seven, ठीक है। माइनस कर दीजिए ten six four nine seven two, यहाँ कैंसिल आउट हो चुका है, जीरो जीरो फिर से उतारिए यहाँ पर। अब यहाँ पर ऐड कर दीजिए तो सिक्स सिक्स ट्वेल्व हो जाएगा, two one carry over and four five fifty two हो जाएगा। अब किस नंबर से ले जाएंगे तो फाइव के ट्वेल्व पड़िए ट्वेंटी फोर, देखिए कि फाइव हज़ार ट्वेंटी फाइव होता है तो फोर टाइम्स में बिल्कुल चला जाएगा, तो फोर टाइम्स में ले जाइए इसको, फोर फोर जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का फोर, फोर टू जा एट, एट टू टेन, फोर फोर जा सिक्सटीन एंड फोर टू जा एट, वन नाइन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, ठीक है। माइनस करिए टेन, टेन में से सिक्स जाएगा, फोर हो जाएगा यहाँ पर, और यहाँ नाइन बचा, नाइन में से जीरो जीरो हो जाएगा, यहाँ पर बचा थ्री, थ्री जीरो थ्री ही होगा यहाँ पर, मीन्स थ्री जीरो फोर आ जाएगा, ठीक है। इन दोनों को ऐड कर देंगे तो यहाँ मिलेगा फोर फोर एट और ये हो जाएगा टू और ये फाइव। देखेंगे डेसिमल कितने प्लस तक निकाल चुके हैं, तो सिक्स यहाँ पर आया था, फोर आया था, उसके बाद दो और प्लस निकालना है हमें बस, तो जीरो जीरो और उतार लीजिए एक बार, ठीक है। तो हमने कितने जीरो उतारे हैं, वन टू थ्री, ओके, ये थ्री वाला, अब ये फोर वाला हम लास्ट में उतारेंगे, ओके ठीक है। अब यहाँ फाइव से चेक करिए, फाइव सिक्स या थर्टी होता है, लेकिन फाइव सिक्स से नहीं जा पाएगा, बल्कि फाइव से चला जाएगा बिल्कुल। तो ये फाइव से ले जाइए, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव का five, two carry over, five eight जा forty and two forty two and four carry over, five two जा टेन एंड फोर फोर्टीन का फोर, अब one carry over, five five twenty five and one, minus कर लीजिए, अब कुछ नहीं बचेगा। यहाँ पे ऐड कर लीजिए, फाइव फाइव जा फाइव फाइव जोड़ेंगे, ऐड टेन हो जाएगा, टेन और एट वन नाइन, ठीक है। तो अब हमने कर लिया, यहाँ पर लास्ट वाले जीरोज जो है उतार लेंगे। अब हमने लास्ट में यहाँ पर ले गया था फाइव टाइम्स। अब एक और स्टेप में देखना है कि यहाँ पर कौन सा डिजिट होगा, क्योंकि फोर डिजिट के रहेंगे तभी आप राउंडिंग ऑफ कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर चेक करते हैं, तो फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव होता है तो सेवन टाइम्स में चला जाना चाहिए, क्योंकि फाइव एट जा फोर्टी होता है तो फोर्टी से जा नहीं पाएगा। लाइकवाइज इतना आ गया। अब इसका सेवन यहाँ पर रख देंगे, अब कुछ करने की जरूरत नहीं है बिल्कुल ही, यहाँ पर इसके आगे कुछ करना ही नहीं है, क्योंकि आप बस को आपको बस लाना था फोर्थ डिजिट और आपने ला दिया है, तो इसलिए आप लिख देंगे कि अंडर रूट, लेकिन आप जो है three digit three decimal places से निकालना है आपको, तो इसको लिख देंगे इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू two point six four, यहाँ भी कर देंगे सिक्स। देखिए हमने यहाँ पर सिक्स क्यों किया, क्योंकि थ्री प्लसेस तक निकालना था और जो फोर्थ प्लेस का डेसिमल है वो सेवन है, तो सेवन है तो फाइव से ज़्यादा है, तो इसके पहले वाले डिजिट को हमें बढ़ाना पड़ेगा और टू पॉइंट सिक्स फोर सिक्स हमारा आंसर हो जाएगा। Now the third part, seventeen का निकालना हमें, तो seventeen point zero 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 मैंने पेयर बना दिया है ऑलरेडी। तो अब हमें डेसिमल के लेफ्ट वाले में बनाना है, तो सेवनटीन का पेयर बन जाएगा बिल्कुल, तो एक पेयर बना लेंगे यहाँ पर।
अब सेवनटीन में पहले पहले ले जाएंगे तो फोर से चला जाएगा बिल्कुल, फोर फोर जा क्या होता है सिक्सटीन होता है, तो फोर फोर जा यहाँ सिक्सटीन रख देंगे और फोर यहाँ पर रख देंगे क्योंकि चला गया यहाँ पर तो वन हो जाएगा, फिर यहाँ पे बचेगा तो फिर डेसिमल के आगे वाले जीरोज़ को हम यहाँ पे उतार लेंगे, तो फोर के आगे डेसिमल बढ़ाना पड़ेगा बिल्कुल, और फोर फोर क्या हो जाएगा यहाँ पर एट हो जाएगा, दोनों को ऐड कर देते हैं, ठीक है। फिर अब आगे बढ़ेंगे, देखिए फिर कितने जा सकता है, एट का टेबल पढ़िए और देखिए कि टेन कितनी बार में आएगा, तो एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन हो जाता है, तो बिल्कुल एक बार में चला जाएगा। तो वन यहाँ रखेंगे, वन यहाँ वन रखेंगे, वन से मल्टीप्लाई करेंगे, वन वन जा वन, वन एट जा एट, और माइनस कर लेंगे तो टेन में से नाइन जाएगा, वन जाएगा नाइन, और यहाँ पर जाएगा नाइन में से एट जाएगा वन, नाइनटीन, ठीक है। अब इन दोनों जीरोज को उतार लेंगे यहाँ पर, उसके बाद इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो वन वन हो जाएगा टू और ये हो जाएगा एट। अब कितनी बार में जाएगा तो क्या करना है कि एट से ले जाइए, यहाँ पर वन जो है पुट कर लीजिए, तो एट टू जा सिक्सटीन होता है, तो टू टाइम्स में चला जाना चाहिए, तो देखते हैं टू टाइम्स में जाता है, टू टू जा फोर, ओके। तो यहाँ पर ऐड कर लेंगे पहले, तो ये हो जाएगा टू टू फोर, ठीक है। यहाँ माइनस कर लेंगे तो देखिए टेन, टेन में से ओके, और नेक्स्ट यहाँ पे पेयर ऑफ जीरो जो है उतार लेंगे। अब यहाँ पर देखिए एट से ये थ्री टाइम्स में चला जाएगा, twenty five means eight three twenty four होता है, माइनस कर लीजिए तो टेन, टेन में से नाइन जाएगा, यहाँ हो गया फोर, कैंसिल आउट हो जाएगा, नेक्स्ट जीरोस यहाँ पे उतर जाएंगे, और यहाँ पर थ्री था तो यहाँ भी थ्री हो जाएगा। अब यहाँ ऐड कर लेंगे तो थ्री थ्री हो जाएगा सिक्स। अब देखिए यहाँ पर यदि हम वन से ले जाते हैं तो ये चला जाएगा बिल्कुल, माइनस कर लीजिए तो, तो अब हमारा जो है ये फाइनली बच गया है और यहाँ पर ऐड करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वन यहाँ पर फाइनल मिल चुका है। तो हमें मिल चुका है फोर डिजिट्स का नंबर और यहाँ पर लिख सकते हैं under root seventeen, so under root seventeen is equal to four point one two three one dot dot dot. तो अब यहाँ पे क्या करना है, थ्री डिजिट का डेसिमल प्लेस तक लिखना है हमें, तो रूट सेवनटीन इज इक्वल टू लिखना होगा फोर पॉइंट वन टू थ्री। देखिए यहाँ पर ये जो फोर्थ डिजिट है वो वन है, लेस देन फाइव है, इसलिए हम यहाँ पर राउंडिंग ऑफ करेंगे तो थ्री का थ्री ही रहेगा, कोई चेंज नहीं होगा। And this is your answer. Fourth part करते हैं सॉल्व यहाँ पे। तो ट्वेंटी पॉइंट हमने यहाँ पर डेसिमल मतलब जीरोज़ के पेयर्स हमने यहाँ पर रख दिया है। ट्वेंटी में पहले ले जाएंगे, देखिए ट्वेंटी का भी बार लगा दिया हमने, तो फोर से ही जा पाएगा बिल्कुल, क्योंकि फाइव है जो ट्वेंटी फाइव होता है, तो फोर से ही हम पहले ले जाएंगे। तो फोर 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 जा सिक्सटीन, माइनस करेंगे फोर हो जाएगा। डेसिमल के राइट साइड में जो जीरोज़ हैं उसको पेयर में उतार लेंगे, फोर हंड्रेड, फोर फोर हो जाएगा एट, और हमारा पहली बार आया फोर। और डेसिमल के राइट साइड वाले जो डिजिट्स हैं वो उतर चुके हैं, तो पॉइंट लगा देंगे। देखेंगे कितनी बार से जाएगा, तो एट का टेबल पढ़िए और देखिए कि फोर्टी कितनी बार मारा है। एट फाइव जब फोर्टी होता है तो फाइव बार में तो जा नहीं पाएगा बिल्कुल ही, फोर से ले जाएंगे।
माइनस करिए 64 के यहाँ पे अब जीरो उतार लेंगे हम, यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो, और यहाँ पे फोर आया था तो फोर पॉइंट यहाँ पे लिख देंगे फोर। अब नेक्स्ट हमारा देखेंगे तो एट एट या सिक्सटी फोर होता है तो एट से जा नहीं पाएगा, बिल्कुल सेवन से जा सकता है। चेक कर लेते हैं, सेवन सेवन फोर्टी नाइन, राइट, तो बिल्कुल डेफिनेटली यहाँ चला गया है। तो यहाँ पे हो जाएगा टेन, टेन में से नाइन जाएगा वन। अब यहाँ पर नेक्स्ट जीरो जो है उतर जाएंगे, यहाँ पर ऐड कर दीजिए। अब यहाँ पर हमने ले गया है सेवन से, अब हम ले जाएंगे एट के डबल पढ़िए, देखिए नाइनटीन कितनी बार है तो एट टू जा सिक्सटीन होता है, तो टू टाइम्स में चला जाएगा बिल्कुल। माइनस करिए तो अब यहाँ पर नेक्स्ट जीरो जो है हम उतार लेंगे, और यहाँ टू आया था तो टू यहाँ रख लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो मिलेगा। उसके बाद अब यहाँ पर एट के टोटल पढ़िए, देखिए कि ट्वेल्व कितनी बार मारा है तो एट टू जा सिक्सटीन हो जाता है, तो वन टाइम में ही जा पाएगा बिल्कुल। तो वन टाइम्स में चला गया, यहाँ पर माइनस कर सकते हैं, यहाँ पर देखें क्या आ रहा है, हमारा जो है आ चुका है four point four seven two one, और हम लिख सकते हैं सो सिंस हमारा आ गया इसलिए ट्वेंटी, और under root twenty is equal to, देखिए डॉट बता रहा है कि ये मतलब अनंत तक आता रहेगा, लेकिन हम इसको अप्रोक्सीमेटली थ्री डेसिमल तक ही निकालना चाहते हैं, इसलिए हम लिख सकते हैं कि under root twenty is approximately equal to four point four seven two. देखिए यहाँ पर जो फोर्थ डिजिट है वह फाइव से लेस है, इसलिए हम राउंडिंग ऑफ जब करेंगे तो टू में कोई भी चेंजिंग नहीं करेंगे क्योंकि फाइव से लेस है। ओके, तो हमारा पांचवा जो पार्ट है ये आपका है सिक्सटी सिक्स। तो हम डेसिमल बढ़ाएंगे यहाँ पर और जीरोज़ के पेयर बना देंगे। आप सोच रहे होंगे कि क्यों हम यहाँ पे डबल जीरोज़ का पेयर ही बना करके उतारते हैं, तो इसका रीज़न ये है क्योंकि हम यहाँ पे स्क्वायर रूट निकाल रहे हैं, इसलिए ऐसा किया गया है। मतलब जो मेथड है लॉन्ग डिवीजन मेथड, इसको इस तरह से डिवाइस किया गया है कि डबल पेयर उतारेंगे तभी सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर स्क्वायर रूट निकाला गया है। स्क्वायर रूट का मतलब जानते हैं स्क्वायर होता है, है ना, स्क्वायर इसमें है ना, इसीलिए दो दो पेयर हम उतारते हैं यहाँ पर। तो जब इसका आप डेरिवेशन पढ़ेंगे कि मतलब लॉन्ग डिवीजन मेथड ये बना कैसे, तो समझ में आ जाएगा कि डबल पेयर उतारना ही पड़ेगा। ओके, तो खैर हम सॉल्व करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर सिक्सटी सिक्स का पेयर बना देंगे डेसिमल के लेफ्ट साइड में, उसके बाद इधर एक और पेयर बना देते हैं। ओके, तो सिक्सटी सिक्स में चला जाएगा, एट एट जा सिक्सटी फोर होता है तो बिल्कुल एट से चला जाएगा। फिर यहाँ माइनस करेंगे क्या मिलेगा, यहाँ पे तो कैंसिल आउट हो गया। अब यहाँ पे जीरो जीरो उतार देंगे और यहाँ पे ऐड कर लेंगे। यहाँ पर देखिए पहली बार गया था एट से, और डेसिमल के राइट साइड वाले जो पेयर हैं उतार रहे हैं तो हम डेसिमल लगा देंगे यहाँ पर। अब करना क्या है कि देखना है कि सिक्सटीन से एक बार में चला जाएगा बिल्कुल, माइनस करिए तो नाइन वन नाइन, अब यहाँ पे कैंसिल आउट हो गया, ये डबल जीरो जो है उतार लेंगे, ऐड कर लीजिए टू। अब यहाँ चेक करिए किससे जाएगा, तो हमारा जो है सिक्सटीन का डबल पड़ेगा, सिक्सटीन टू जा सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, तो टू टाइम्स में चला जाना चाहिए बिल्कुल। तो ये पहली बार यहाँ से वन से गया था, अब हम ले जाएंगे टू टाइम्स, टू टू जा फोर।
थर्टी टू। अब यहाँ देखिए टेन हो गया, टेन में से सिक्स जाएगा फोर, डबल जीरो उतार लेंगे, यहाँ पर ऐड कर लेंगे। अब यहाँ देखेंगे कितनी बार में जाएगा, तो यहाँ पर दो हम यहाँ पर रख लेंगे। अब देखिए सिक्सटीन के टेबल, सिक्सटीन के टेबल पढ़िए और देखिए सिक्सटी फाइव कितनी बार में आ रहा है, फोर टाइम्स में आ जाएगा, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर होता है, तो फोर टाइम्स में चेक कर लेते हैं कि फोर से चला जाएगा नहीं। तो यहाँ पर हमारा आ चुका है और यहाँ पे माइनस करेंगे तो टेन में से सिक्स जाएगा फोर और यहाँ बचेगा फोर, कैंसिल आउट हो गया, कैंसिल आउट हो गया, यहाँ पर डबल जीरो उतार लेंगे, ऐड कर लेंगे, यहाँ मिलेगा एट। देखते हैं कि ये फाइव डिजिट का ये भी नंबर है और ये भी फाइव डिजिट का नंबर है, तो मतलब कि वन से भी ले जाएंगे तो नहीं जा पाएगा, क्योंकि वन से ले जाएंगे तब भी ये ज़्यादा हो जाएगा इससे, ठीक है। और आप चेक कर सकते हैं, वन रखेंगे वन रखेंगे तो ये इससे ज़्यादा हो जाएगा, इसीलिए आप क्या करोगे, आप फोर से आ चुका है, फोर यहाँ रख देंगे। अब यहाँ पर जो है जीरो बढ़ाना पड़ेगा यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, उसके बाद से आप नेक्स्ट वाले पेयर जीरो जो है उतार सकते हैं। तो यहाँ पे जीरो बढ़ा लीजिए और यहाँ भी जीरो बढ़ा लीजिए, उसके बाद से नेक्स्ट पेयर का हम यहाँ पर उतार सकते हैं डबल जीरो। अब यहाँ पर इस नंबर से जा सकता है, तो हमें ले जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें यहाँ पे फोर डिजिट का जो डेसिमल प्लेस है वो आ चुका है, तो कोई ज़रूरत नहीं है इधर निकालने का, तो हम यहाँ पर डायरेक्टली जो है इतना ही ले लेंगे। सो हमारा आ चुका है under root sixty six is equal to, okay, तो जीरो जीरो देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, जीरो यहाँ पर है फोर्थ डिजिट, इसका मतलब कि फोर में कोई चेंजिंग नहीं होगा और आप लिख देंगे थ्री डेसिमल प्लेसेस तक eight point one two four and this is your answer. Four twenty seven, तो डेसिमल लगा देंगे और यहाँ पर जीरोज के पेयर्स बना देंगे जितने डेसिमल पॉइंट हमें निकालने हैं। तो हमें निकालने हैं फोर डेसिमल पॉइंट्स, इसलिए हम यहाँ पर जो है फोर पेयर्स ऑफ जीरोज लगा देंगे। अब यहाँ पर देखिए डेसिमल के लेफ्ट में हम पेयर बनाएंगे तो यह ट्वेंटी सेवन का बन जाएगा यहाँ पर पेयर, ओके, और फोर का अलग बनेगा अकेले। हम पहले पहले जाएंगे फोर में, ओके, तो ये टू से चला जाएगा बिल्कुल, टू टू जा फोर, यहाँ कैंसिल आउट हो गया, ट्वेंटी सेवन उतार देंगे, ठीक है, ये टू टू ऐड कर लेंगे तो मिल जाएगा फोर और यहाँ पर टू को लिख देंगे। देखिए अभी डेसिमल के लेफ्ट वाले जो डिजिट्स हैं वही हमने निकाला है, यहाँ पर मतलब रखा है, इसलिए क्या होगा कि डेसिमल अभी नहीं लगेगा। अब यहाँ सोचेंगे कैसे करेंगे, तो फोर वन से ले जाएंगे तब भी यहाँ पर क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, मतलब वन ले जाएंगे तब भी फोर्टी वन आ जाएगा, है कि नहीं। यदि वन रखते हैं वन रखते हैं मल्टीप्लाई करते हैं तो फोर्टी वन आ जाएगा, और फोर्टी वन जो है ट्वेंटी सेवन से अधिक है, इसलिए क्या करेंगे कि दोनों तरफ जीरो बढ़ाएंगे, मतलब यहाँ भी जीरो बढ़ाएंगे और यहाँ भी जीरो बढ़ाएंगे, और तब जाकर के डेसिमल के राइट वाले जो पेयर्स ऑफ जीरोज़ हैं उनको हम यहाँ उतार लेंगे। और जब ये उतारेंगे तो डेसिमल के राइट साइड वाले उतार रहे हैं, इसलिए यहाँ पे हम डेसिमल लगा देंगे। अब देखना है कि 40 से कितनी बार जाएगा, तो फोर का टेबल पढ़िए, देखिए 27 कितनी बार में आ रहा है, तो फोर फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फोर सिक्स जा चला जाएगा बिल्कुल ही। तो चलिए ये हम सिक्स ले जाते हैं।
अब माइनस कर दीजिए यहाँ पर टू सिक्स फोर और यहाँ पे ऐड कर लेंगे सिक्स सिक्स क्या हो जाएगा ट्वेल्व टू। अब यहाँ पे डबल जीरो जो है यहाँ पे उतार लेंगे। अब देखिए फोर से ले जाएंगे ट्वेंटी सिक्स में, तो फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर होता है, तो सिक्स टाइम्स में चला जाएगा फिर से। तो यहाँ पे सिक्स हम पहली बार उतार लेंगे एक बार, माइनस करिए। अब डबल जीरो जो है उतार लेंगे, नेक्स्ट ऐड कर लेंगे यहाँ पर सिक्स। अब करना क्या है कि फोर का डबल पढ़िए, देखिए कि सिक्सटीन कितने बार, फोर फोर सिक्सटीन होता है, लेकिन फोर टाइम्स नहीं जा पाएगा, थ्री से जाएगा बिल्कुल ही। तो अब यहाँ सिक्स से दोबारा चला गया था तो यहाँ सिक्स रखेंगे, अब थ्री से फिर से ले जाएंगे, माइनस कर लीजिए तो इतना आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर हम इसको ऐड कर लेंगे तो थ्री थ्री क्या हो जाएगा सिक्स। देखना है कि अब ये हाँ डबल जीरो को फिर से उतार लेंगे यहाँ पर, अब ले जाएंगे फिर से तो फोर से ले जाएंगे तो ये नाइन टाइम्स में चला जाना चाहिए। सो फाइनली हम इतना पा गए, तो हम यहाँ पर माइनस कर लेंगे तो ओके, यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो नाइन नाइन, देखिए यहाँ पर सिक्स यहाँ पर लिख दिए थे थ्री नाइन, यहाँ पर रखते हैं थ्री नाइन। अच्छा सो यहाँ पे आ जाएगा अंडर रूट ऑफ, तो हमें क्या करना है कि केवल थ्री डेसिमल प्लेस तक ही निकालना है, इसलिए इसकी जो वैल्यू होगी वो हो जाएगी ट्वेंटी पॉइंट। देखिए यहाँ पर थ्री डिजिट तक निकालना है तो जो फोर्थ डिजिट, जो फोर्थ प्लेस पर डेसिमल है वो नाइन है, और नाइन को यदि राउंडिंग ऑफ करेंगे तो बिल्कुल यहाँ पर एक वैल्यू बढ़ जाएगा क्योंकि ये फाइव से अधिक है नाइन, तो सो यहाँ पर थ्री नहीं होगा बल्कि फोर होगा, means six six four. This is the approximate value of under root four hundred twenty seven rounded to three decimal places. तो पार्ट नंबर सेवन, देखिए यहाँ पर वन पॉइंट सेवन का निकालना है स्क्वायर रूट। डेसिमल के लेफ्ट में केवल वन ही है और डेसिमल के राइट में सेवन है। तो देखिए डेसिमल के राइट में यदि एक ही डिजिट होता है, मतलब कि आठ नंबर ऑफ डेसिमल्स होते हैं, तो सेवन एक ही है, तो यहाँ पर एक जीरो बढ़ा करके हम पहले पेयर बना लेते हैं। तो यहाँ पेयर बन चुका है। अब यहाँ पर जितने चाहें उतने जीरोज वाले पेयर्स आप रख सकते हैं, तो जितना हमें ज़रूरत पड़ेगी उतना रख देंगे, मतलब कि इसको थ्री टाइम्स हम रख देंगे जीरो जीरो, ठीक है, क्योंकि हमें तीन बार निकालना पड़ेगा और यहाँ पर से एक डेसिमल मिल जाएगा। हमें फोर डिजिट तक डेसिमल में इसकी वैल्यू निकालनी है। अब इधर जो डेसिमल के लेफ्ट में जो है केवल वन ही है, तो वन का एक ही मतलब बनेगा, पेयर बन नहीं पाएगा, लेकिन वन पर बार लगा देंगे। अब वन में ले जाना है तो वन से ही जाएगा बिल्कुल, तो वन वन रख देंगे यहाँ पे और वन यहाँ पे रख देंगे, वन वन जब वन माइनस करेंगे जीरो आ जाएगा। अब डेसिमल के राइट साइड वाला जो नंबर है वो निकाल लेंगे पेयर, और ये सेवेंटी हो जाएगा, और इन दोनों को ऐड कर देंगे तो टू हो जाएगा। फाइनली हमारा डेसिमल, देखिए डेसिमल के राइट साइड वाला जो पेयर है वो हमने यहाँ पे उतार लिया है, इसीलिए क्या करेंगे कि डेसिमल लगा करके हम इसके आगे ले जाएंगे फिर, ठीक है। तो टू से टू का टेबल पढ़ेंगे, सेवन देखेंगे कि सेवन जो है कितनी बार में आ रहा है, तो टू थ्री जा सिक्स, थ्री टाइम्स में हो जाना चाहिए सिक्सटी नाइन, वन बचा और यहाँ पे ऐड कर लेंगे तो ना फाइनली वन आ गया है, तो इसके आगे हम जीरो जीरो उतार लेंगे। अब यहाँ पे थ्री आया था तो यहाँ पे वन पॉइंट ये हो जाएगा थ्री, लेकिन यहाँ प्रॉब्लम ये हो गई है कि यदि वन से ले जाएंगे तब भी ये टू सिक्स वन आ जाएगा और ये हंड्रेड है, तो मतलब टू हंड्रेड सिक्सटी वन जो है अधिक हो जाएगा इससे, तो एक बार में भी नहीं जा पाएगा। इसका मतलब क्या करेंगे, आपको पता है क्या करना है, ओके जीरो बढ़ाना है यहाँ भी और जीरो बढ़ाना पड़ेगा यहाँ भी, दोनों तरफ जीरो बढ़ा करके हम नेक्स्ट वाला पेयर यहाँ पे उतार सकते हैं। तो अब यहाँ पर नेक्स्ट वाला पेयर को उतार लेंगे, ठीक है। अब फाइनली क्या करना है कि यहाँ पर देखना है कि टू से टेन कितनी बार में जाएगा, तो टू से टू फाइव टेन होता है, लेकिन फाइव से नहीं जा पाएगा बिल्कुल ही। अब माइनस कर लीजिए तो टेन टेन में से नाइन जाएगा वन, तो two thousand one hundred ninety one, देखिए ये two thousand six hundred three से छोटा है, इसलिए ये बिल्कुल सही हमारा गया है। और उसके आगे वाले जीरोज को उतार लेंगे, उसके बाद इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो थ्री थ्री हो जाएगा सिक्स। ओके फाइनली अब देखेंगे कि टू से कितनी बार में जाएगा, ट्वेंटी वन, एट से चला जाएगा बिल्कुल, तो बिल्कुल ये सही मतलब कि अप्रोक्सीमेटली उसके पास आया है। माइनस करिए तो यहाँ पे टेन फोर सिक्स, तो इतना आ गया, ठीक है। तो फाइनली इसको ऐड कर लेंगे, फाइनली हमें मिल गया इतना। लेकिन आ, मतलब कि अब यहाँ पर ले जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमारा जो है फोर डिजिट का नंबर यहाँ पे आ चुका है। अब हमें यहाँ पे आंसर लिख लेना है कि हमें approximately three places of decimal तक निकालना है। सो फोर्थ प्लेस पर हमारा एट आ गया है, मतलब फाइव से बड़ा है, इसीलिए जो ये थ्री है, ये जो थ्री है उसको हम फोर कर देंगे, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। नाउ एट्थ पार्ट 23.1 का निकालना है स्क्वायर रूट, तो ध्यान दीजिएगा, देखिए 23.1 है तो डेसिमल के राइट साइड में केवल एक ही डिजिट है, तो एक जीरो बढ़ा करके पहले आप पेयर बना लेंगे, उसके बाद नंबर ऑफ जीरोज़ का पेयर जो है चाहे जितना मन करे उतना आप जो है अपने मन से अपने मुताबिक अपने क्वेश्चन के मुताबिक बढ़ा लेंगे। तो खैर हमने और भी थ्री पेयर ऑफ जीरोज बढ़ा लिया ताकि हमें निकालना है फोर डेसिमल प्लेसेस का जो स्क्वायर रूट निकालना है, इसलिए हम ऐसा करें डेसिमल के लेफ्ट साइड में जो है यहाँ देखिए ट्वेंटी थ्री केवल है तो पेयर एक बन जाएगा बिल्कुल, मतलब कि ट्वेंटी थ्री में पहले पहले ले जाएंगे हम, तो फाइव से जा नहीं पाएगा क्योंकि फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव होता है, तो फोर से चला जाएगा बिल्कुल, और यहाँ पे हो जाएगा फोर, माइनस करेंगे क्या मिलेगा, ओके, और डेसिमल के बाद वाला जो पेयर है वन जीरो उसको उतार लेंगे, यहाँ पे ऐड कर लेंगे तो ये मिल जाएगा एट, और उसके बाद देखिए डेसिमल के राइट साइड वाला उतारे हैं तो यहाँ पे डेसिमल बढ़ा लेंगे, ठीक है। अब जो है सेवन हंड्रेड टेन में हमें ले जाना है, कितने से जाएगा, तो एट का टेबल पढ़िए और देखिए कि सेवेंटी वन कितनी बार में आता है। एट नाइन जा सेवेंटी टू होता है तो एट एट जा चला जाना चाहिए।
अब यहाँ पर टेन में से फोर जगह सिक्स बचेगा डेफिनेटली। इसके आगे वाले पेयर को हम उतार लेंगे यहाँ पर जीरो जीरो, यहाँ पर ऐड कर लेंगे। यहाँ पर देखिए यदि वन से आप ले जाएंगे तब भी ये जो है अधिक आ जाएगा, क्योंकि वन या रखेंगे वन रखेंगे, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा आपको नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन, और नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन जो है सिक्स हंड्रेड से ज़्यादा है, इसलिए हमें अब जीरोज बढ़ाना पड़ेगा। तो ये भी ध्यान आपको रखना पड़ेगा कि कितने ये डिजिट्स हैं। तो फाइनली हमें क्या करना होगा, जीरो बढ़ाइए यहाँ पर, जीरो बढ़ाइए यहाँ पर भी, सॉरी एक और बात हमने गलत यहाँ पर कर दिया, एट को पहले रखना पड़ेगा यहाँ पर, एट को रख करके फिर जीरो बढ़ाएंगे। ओके, तो जीरो बढ़ा दिए, जीरो बढ़ा दिए यहाँ पर दोनों जगह। अब उसके बाद नेक्स्ट पेयर यहाँ पे उतार सकते हैं, ठीक है। अब इतना में चला जाएगा नाइन हंड्रेड सिक्सटी से। तो अब इसको चेक करते हैं कितने से जाएगा, तो नाइन के टेबल पढ़िए और देखिए कि सिक्सटी जो है कितनी बार में आएगा। नाइन सिक्स जो होता है फिफ्टी फोर, ठीक है, चला गया। टेन में से यदि सिक्स जाएगा फोर बचेगा, और यहाँ पे जीरो जीरो उतार लेंगे फिर से। अब यहाँ पर सिक्स टाइम्स चला गया है तो यहाँ पे सिक्स देख लेंगे। अब जो अब इस बार जाएगा तो फाइनल हो जाएगा हमारा सिक्स सिक्स ट्वेल्व हो जाएगा यहाँ पर। अब यहाँ पर देखेंगे कितनी बार जाएगा, तो नाइन का डबल पढ़ेंगे और देखेंगे ट्वेंटी थ्री कितनी बार में आ रहा है। नाइन टू जा एटीन, टू टाइम्स में चला जाना चाहिए बिल्कुल, डेफिनेटली चला गया। तो अब टू से यहाँ पर रख देंगे, सिक्स के बाद टू, अभी माइनस कर लीजिए तो यहाँ हो जाएगा, ठीक है। फाइनली इतना आ गया। अब यहाँ पे ऐड करने की जरूरत नहीं है क्योंकि अब तो ले जाना है नहीं। तो फाइनली हमारा इतना आ चुका है फोर डिजिट तक। तो सो तो हमें क्या करना है, इसको राउंडिंग ऑफ करके लाना है थ्री डेसिमल प्लेस तक, सिक्स हो जाएगा क्योंकि देखिए फोर्थ प्लेस पर जो डिजिट है वह फाइव से छोटा है, इसलिए क्या करेंगे यहाँ पर उसके लेफ्ट में जो डिजिट है थर्ड प्लेस पर उसको नहीं करेंगे हम इंक्रीज, राइट। तो this is your answer. Okay, तो सॉल्व करते हैं टू पॉइंट फाइव को। टू पॉइंट फाइव है और यहाँ पर हम बढ़ा सकते हैं एक जीरो ताकि ये पेयर बन जाए डेसिमल के राइट साइड में। और इसके बाद जो है हम जितने पेयर चाहें जीरोज के उतने पेयर लगा सकते हैं, इसमें कोई रुकावट नहीं है। डेसिमल के लेफ्ट साइड में केवल एक ही डिजिट है और उसका पेयर तो बन नहीं सकता। खैर चलिए टू में ले जाते हैं हम, तो वन चला जाएगा, वन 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 जब वन माइनस करेंगे वन आएगा, और ये वन से गया था तो यहाँ पे हो जाएगा वन। अब यहाँ डेसिमल के राइट साइड में जो डिजिट्स हैं पेयर ऑफ पेयर है उसको उतार लेंगे। अब इसको ऐड कर लेंगे तो मिलेगा टू। डेसिमल के राइट साइड वाले को उतार लिए हैं तो यहाँ पे डेसिमल बढ़ा देंगे। एकदम बिल्कुल समझिएगा कि डेसिमल के आगे वाले पेयर को जब उतारेंगे तभी हम डेसिमल बढ़ाएंगे, ठीक है। अब जो है टू से ले जाएंगे तो टू से टेबल पढ़ेंगे, देखेंगे वन फिफ्टी।
डबल जीरो यहाँ पे उतार लेंगे, उसके बाद यहाँ पर ऐड कर लेंगे। अब यहाँ पर फिर से ले जाएंगे हम, अच्छा यहाँ फाइव टाइम चला गया था तो यहाँ फाइव उतार लीजिए। उसके बाद अब जो है थ्री का टेबल पढ़िए, देखिए कि ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव कितनी बार में आ रहा है, तो थ्री एट जो ट्वेंटी फोर होता है तो एट टाइम्स चला जाना चाहिए। यहाँ पर माइनस करिए तो टेन में से फोर जाएगा सिक्स, जीरो हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा। उसके आगे जीरो बढ़ा देंगे, अब यहाँ पर ऐड कर लेंगे। अब उसके बाद क्या करेंगे कि देखेंगे थर्टी वन थर्टी सिक्स मैंने एक ही बार में चला जाएगा, बिल्कुल एक ही बार में जा पाएगा, तो एक से यहाँ पर रख देंगे तो हो जाएगा थ्री वन सिक्स वन, तो ये ऐड कर लेंगे मिलेगा टू, यहाँ माइनस कर लेंगे तो मिलेगा नाइन। फाइनली हमारा वन चला गया था तो यहाँ पे हो जाएगा। अब फाइनली लास्ट में ले जाना है। अब देखिए ध्यान से, यदि वन से ले जाते हैं, फोर डिजिट आ ही चुका है, माइनस कर लीजिए बस यहाँ पर, तो इतना आ गया। अब उसके आगे करना नहीं है तो फाइनली यहाँ पे छोड़ दीजिए, ठीक है। थ्री डिजिट तक देखिए फोर्थ डिजिट जो है वन है, लेस देन फाइव है, इसलिए हमारा आंसर होगा five eight one. Okay, this is your answer. Finally tenth part, two hundred thirty seven point six one five, decimal के राइट साइड में odd number of decimal points हैं, इसलिए एक जीरो बढ़ा देंगे यहाँ पर और इधर से राइट साइड से पेयर बना लेंगे, तो वन पेयर टू पेयर, ठीक है। और डेसिमल के लेफ्ट साइड में जो है डेसिमल बने पेयर बनेगा तो ये इसका बनेगा, इसका नहीं बन पाएगा तो कोई बात नहीं है, टू हो जाएगा। और इसके राइट साइड में हम कुछ पेयर्स और रख देंगे जीरोज के, ठीक है, दो पेयर्स और, क्योंकि हमें फोर डेसिमल प्लेसेस तक लाने हैं इसके आंसर। ओके, तो अब टू में ले जाएंगे पहले पहले, तो ये वन से चला जाएगा, तो सिक्स टाइम्स में चला जाना चाहिए वन ट्वेंटी फाइव। माइनस करेंगे मिलेगा हमें यहाँ पे टू, यहाँ मिलेगा वन ट्वेल्व, ठीक है। इसको ऐड करेंगे मिलेगा हमें थर्टी, और यहाँ पे नेक्स्ट पेयर हम उतारेंगे, नेक्स्ट पेयर क्या है सिक्सटी वन है, यहाँ पर हो जाएगा सिक्सटी वन। अब देखेंगे थ्री का टेबल पढ़ेंगे ट्वेल्व में आ, कितनी बार में जाएगा, डेफिनेटली चला गया है फोर टाइम्स में। तो यहाँ पर अब देखिए यहाँ पर एक और बात है डेसिमल की, यहाँ पे डेसिमल बढ़ा हुआ है और दूसरी बार फाइव के बाद जो है डेसिमल बढ़ा हुआ है, है ना। फाइव के बाद हमने ये डेसिमल के राइट साइड वाला सिक्सटी वन यहाँ पे उतारा था, तो ये फाइव के बाद हमें डेसिमल लगा देना है। उसके बाद फोर, उसके बाद यहाँ माइनस करेंगे। अब इसके राइट साइड वाला क्या है, सिक्सटी वन के बाद फिफ्टी है, फिफ्टी को हम उतार लेंगे यहाँ पर। और फाइनली हमें इसको ऐड कर लेना है, ये हो जाएगा एट। अब देखिए यहाँ पर यदि हम थ्री से ले जाते हैं वन टाइम तो चला जाएगा बिल्कुल, लेकिन टू टाइम्स नहीं जा पाएगा। तो वन से गया है तो यहाँ पे वन उतार लेंगे। अब यहाँ माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, तो one thousand four hundred sixty nine आ गया। अब इसके आगे जो है एक पेयर जीरोज़ का उतार लेंगे, ये वाला। उसके बाद इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो मिल जाएगा थ्री का ट्वेल्व पढ़िए, देखिए फोर्टीन कितनी बार मारा तो थ्री फोर जा ट्वेल्व होता है और थ्री फाइव जा फिफ्टीन हो जाता है, तो थ्री फोर जा फोर टाइम्स में चला जाना चाहिए। ओके, हम मल्टीप्लाई कर लेंगे तो फोर फोर जा सिक्सटीन का सिक्स हो जाएगा। यहाँ पर माइनस करेंगे तो देखिए टेन में से सिक्स जाएगा फोर, ठीक है, इतना आ चुका है। अब इसके बाद जो है हम फाइनली अब जो हमें ये नेक्स्ट वाला जो जीरो पेयर है वो उतार लेंगे यहाँ पर। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, अब थ्री का टेबल कितनी बार पढ़ेंगे कि ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, तो थ्री थ्री सेवन या ट्वेंटी वन होता है, नौ माइनस कर देंगे और इतना आ जाएगा फाइनली। तो करना क्या है यहाँ पे कि हमारा अब इसके आगे कुछ नहीं करना, सेवन आ गया, सेवन उतार दिया यहाँ पे, सेवन रख दिया एक्चुअली हम। सो, इसका जो अप्रोक्सीमेट वैल्यू होगा up to three decimal point कि फोर जो है एक इंक्रीज कर देंगे हम यहाँ पे और फाइव हो जाएगा डेफिनेटली, और this is your answer. Okay, eleventh part करते हैं सॉल्व, fifteen point three two one five. तो यहाँ पर देखिए डेसिमल के राइट साइड में पेयर ऑलरेडी बन चुका है, तो हम यहाँ पे पेयर बना लेंगे और जितने जीरोज के पेयर यहाँ पे लगाना है आप लगा सकते हैं। जितना हमें ज़रूरत है वो है केवल टू पेयर्स की, तो हम लगा दिया। डेसिमल के लेफ्ट साइड में जो है वन फिफ्टीन दिया हुआ है तो एक पेयर बन सकता है। अब फिफ्टीन में ले जाएंगे तो हम ले सकते हैं थ्री से, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री यहाँ पर रख लेंगे, नाइन माइनस करेंगे मिलेगा सिक्स, यहाँ पे ऐड कर लेंगे ये हो जाएगा सिक्स, और डेसिमल के राइट साइड का जो टू डिजिट्स हैं उनको हम उतार लेंगे, ठीक है। तो सिक्स एंड थर्टी टू हो गया और यहाँ पर डेसिमल के राइट साइड वाले को हमने पुट कर लिया यहाँ पर, तो इसलिए हम डेसिमल लगा देंगे यहाँ पर। अब जो है सिक्स टेबल पढ़िए और देखिए कि सिक्सटी थ्री जो है कितनी बार में आता है, नाइन टाइम्स चला जाएगा बिल्कुल ही, चूँकि सिक्स नाइन जा होता है। माइनस करेंगे तो मिलेगा यहाँ पे वन, उसके बाद है फिफ्टीन, ठीक है, और उन दोनों को ऐड कर लेंगे नाइन नाइन एटीन हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट हमने उतार लिया फिफ्टीन, अब यहाँ नाइन आया है तो थ्री पॉइंट नाइन हो जाएगा। अब यहाँ देखें कितनी बार जाएगा तो सेवन वन सेवन, एक ही बार में जा सकता है बिल्कुल। माइनस करेंगे यहाँ मिलेगा, यहाँ पर ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा। फाइनली हम नेक्स्ट जीरोज़ को उतार लेंगे यहाँ पर। अब यहाँ सॉल्व करेंगे, देखिए यहाँ पे सेवन का टेबल पढ़िए और देखिए कि थर्टी थ्री कितनी बार में आता है, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट होता है तो फोर टाइम्स जा सकता है बिल्कुल ही। माइनस करिए टेन सिक्स डबल जीरो यहाँ पे उतार लेंगे, राइट। और यहाँ फोर फोर क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। अब यहाँ देखेंगे कितनी बार जा सकता है अब ये, तो यहाँ पर नेक्स्ट जीरो हमने उतार लिया। सेवन का टेबल पढ़िए, देखिए कि ट्वेंटी वन कितने सेवन थ्री या ट्वेंटी वन आता है तो थ्री टाइम्स चला जाना चाहिए, लेकिन थ्री से नहीं जा पाएगा क्योंकि बड़ा हो जाएगा बिल्कुल ही, तो थ्री से नहीं बल्कि टू से ले जाते हैं। अब यहाँ माइनस करिए, और यहाँ जीरो हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे फोर डिजिट्स आ चुका है बिल्कुल three point nine one four two, तो अब निकालने की ज़रूरत नहीं है। सो हम लिख सकते हैं कि स्क्वायर रूट ऑफ, ठीक है, अप्रोक्सीमेट वैल्यू ऑफ दिस, इसलिए क्योंकि टू जो है फोर्थ प्लस का जो डिजिट है वह फाइव से बड़ा नहीं है बल्कि छोटा है। तो ध्यान दीजिएगा जीरो पॉइंट नाइन कैसे करेंगे, तो जीरो पॉइंट नाइन है तो पॉइंट के राइट साइड में केवल एक ही डिजिट है, तो इसको हम एक और जीरो लेकर के पेयर बना लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो है चाहें जितने जीरोज़ के पेयर्स आप चाहें आगे ऐड कर सकते हैं। तो हमें ज़रूरत है केवल फोर डेसिमल प्लेसेस का, तो हम केवल थ्री पेयर्स ऑफ जीरोज़ और ऐड कर लेंगे। और डेसिमल के लेफ्ट साइड में केवल एक ही डिजिट है, वो है जीरो, उस पर हम एक ही बार लगा पाएंगे। ओके ठीक है, तो जीरो पे पहले ले जाएंगे, तो जीरो के लिए कौन सा नंबर है जिस जो चला जाएगा जीरो में, तो जीरो ही है फाइनली। जीरो को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही आएगा, और जीरो माइनस करने पर जीरो ही आएगा, तो जीरो को ना रखना ही सही रहेगा, ख़त्म हो गया। नाइन्टी उतारेंगे यहाँ पर अगला, अगला पेयर, और इन दोनों को ऐड करेंगे तो जीरो ही आएगा, जो यहाँ पर रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और नाइन्टी यहाँ पर रख लिए हैं, उसके बाद जो है डेसिमल के राइट साइड वाला रखे हैं, इसलिए यहाँ पर डेसिमल लगा सकते हैं। उसके बाद नाइन्टी को कैसे करेंगे, एट एट जा सिक्सटी फोर होता है, नाइन नाइन जा एट्टी वन होता है, तो नाइन से बिल्कुल चला जाएगा, तो नाइन से ले जाएंगे तो यहाँ पर नाइन बचेगा, ठीक है, और नाइन नाइन ऐड कर लेंगे एटीन हो जाएगा। नाइन से चला गया था, यहाँ पर नाइन रखेंगे, उतार लेंगे यहाँ पर। अब एटीन के टेबल पढ़ेंगे, देखेंगे कि नाइन्टी कितनी बार में आ रहा है। एटीन फाइव जो होता है नाइन्टी, तो फोर टाइम्स चला जाना चाहिए। Let's check, four four sixteen का six, one carry over, one hundred sixty four, और डबल जीरो जो हम यहाँ पे उतार लेंगे, ठीक है। फाइनल यहाँ पे ऐड कर लेंगे, फोर फोर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अब एटीन के टेबल पढ़ेंगे और देखेंगे कि वन हंड्रेड सिक्सटी फोर कितनी बार में आ रहा है, ठीक है। फोर टाइम्स यहाँ फोर यूज़ कर लीजिए। यहाँ पर एटीन नाइन जो होता है वन हंड्रेड सिक्सटी टू, ठीक है। यहाँ पर माइनस करिए टेन, अब यहाँ पर नेक्स्ट पेयर ऑफ जीरोस उतार लेंगे। अब यहाँ ऐड कर लीजिए एट एट सिक्सटीन का सिक्स। अब यहाँ पर देखिए एटीन के टेबल पढ़िए और वन ट्वेंटी नाइन आना चाहिए, ठीक है ना। सेवन टाइम्स में लगता ही चला जाएगा, लेकिन देखते हैं कि जा पा रहा है कि नहीं जा पा रहा, चेक कर लेते हैं। सेवन सेवन जा, सो यहाँ माइनस करेंगे क्या होगा, टेन में से सिक्स जाएगा फोर, तो फाइनली हमें जो है एट के बाद सिक्स मिल चुका है। अब हमें आगे करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें फोर डिजिट ही चाहिए था, तो बिल्कुल हमारा यहाँ पे फाइनल आ चुका है।
अब यहाँ पर हमें निकालना है केवल थ्री प्लेसेस ऑफ डेसिमल, तो हमारा हो जाएगा zero point nine four nine. Okay, part thirteen, zero point one. तो जीरो पॉइंट वन में डेसिमल के राइट साइड में केवल वन है, एक ही डेसिमल प्लेस का नंबर है, डिजिट है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, जीरो बढ़ा लेंगे और इसका पेयर बना लेंगे। थ्री पेयर्स ऑफ जीरोज और ऐड कर लेंगे, चाहे जितना आप चाहें ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम अपने काम के मुताबिक इतने ही कर रहे हैं क्योंकि हमें four digit of decimal places लाना है। तो देखिए जीरो डेसिमल के लेफ्ट साइड में जो है केवल जीरो ही है, तो उसी पर केवल एक ही बार लगेगा, और जीरो में ले जाने के लिए केवल जीरो ही नंबर है जिससे जा सकता है, तो जीरो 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 ही होता है, माइनस करने पे जीरो ही आएगा तो कैंसिल आउट कर देते हैं हम यहाँ पे, और ऐड करने पे जीरो ही आएगा तो यहाँ पे कुछ नहीं लिखते हैं। अब जो है जीरो से गया था पहली बार तो जीरो रखेंगे और डेसिमल के आगे वाले को उतार चुके हैं हम, तो डेसिमल यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है। अब टेन में ले जाना होगा तो थ्री थ्री जा नाइन, बिल्कुल ही थ्री से चला जाएगा वन, और इसको ऐड कर देंगे थ्री थ्री हो जाएगा सिक्स, ठीक है। और ये जो सामने वाले जीरोज़ हैं उसको हम उतार देंगे, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर थ्री थ्री सिक्स हो गया है। अब फाइनली क्या करना है कि हमें देखना है कि अब हंड्रेड में किस नंबर से जाएगा। तो सिक्स का टेबल पढ़िए, देखिए कि टेन कितनी बार में आ रहा है, तो एक बार में आ रहा है बिल्कुल ही, तो एक बार में चला जाना चाहिए। तो वन वन जा वन, वन सिक्स जा सिक्स, माइनस करेंगे कितना आएगा, यहाँ पे आ जाएगा नाइन, यहाँ पे आ जाएगा nine six three, thirty nine ही आएगा क्योंकि यहाँ पर जीरो हो चुका है, थर्टी नाइन। ओके, आगे वाले जीरोज को हम उतार लेंगे, जो यहाँ पे हम किए हैं यहाँ पर रख लेंगे थ्री वन, थ्री वन रख लिया, ऐड कर लीजिए तो ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा सिक्स। अब देखिए सिक्स का टेबल पढ़ेंगे, देखेंगे थर्टी नाइन कितनी बार में आ रहा है, तो सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स होता है, तो वो सिक्स टाइम्स में चला जाना चाहिए, चला गया बिल्कुल ही। तो यहाँ पे माइनस करिए, अब यहाँ जीरोज बढ़ा सकते हैं आप, इसका आगे वाला यहाँ पर सिक्स टाइम्स गया था तो सिक्स यहाँ रख लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ऐड कर लीजिए तो टू हो जाएगा, तो टू टाइम्स में बिल्कुल ही कैंसिल आउट हो जाना चाहिए, टू टू जब फोर, माइनस करिए, देखिए जीरो टेन में से फोर माइनस ऐड कर लेंगे यहाँ पर, तो खैर टू आया है फाइनली, तो यहाँ टू लिख लेंगे। ऐड करने की जरूरत नहीं है क्योंकि और हमें सॉल्व नहीं करना है, बस हमें निकालना था फोर डिजिट तक, तो हमारा काम हो चुका है। अब यहाँ बस लिख लेंगे सो, तो खैर हमें निकालना था इसका decimal place up to three, so zero point three one six इसका आंसर होगा। Okay, now fourteen, zero point zero one six, decimal के राइट साइड में ऑड नंबर ऑफ डिजिट्स हैं, मतलब जीरो वन सिक्स, इसीलिए एक जीरो और बढ़ा लेंगे और राइट साइड से पेयर बना लेंगे पहले, उसके बाद से चाहे जितनी भी जीरोज आप पेयर में ऐड कर सकते हैं। एक बात याद रखिएगा कि पेयर में ही जीरोज को ऐड करेंगे, ठीक है। अब फाइनली करना क्या है, डेसिमल के लेफ्ट साइड में केवल जीरो है तो जीरो से ले जाएंगे केवल पहली बार, जीरो से ले जाएंगे, जीरो में जीरो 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 ही होता है, माइनस करने पे जीरो ही आएगा तो कैंसिल छोड़ देंगे। जीरो जीरो को ऐड करेंगे कुछ नहीं आएगा, जीरो रख लेंगे यहाँ पर। और डेसिमल के राइट साइड वाले को उतार लेंगे तो जीरो वन है, जीरो वन को ना लिखने के बजाय हम केवल वन लिख सकते हैं, ठीक है। अब वन में ले जाएंगे तो वन से चला जाएगा बिल्कुल ही, वन वन जा वन, माइनस कर लेंगे जीरो हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए डेसिमल के राइट साइड वाले को उतारे थे यहाँ पर तो डेसिमल लगा देंगे और एक बार चला गया है तो वन रख लेंगे। सिक्सटी माइनस करने पर जीरो हो जाएगा, सिक्सटी उतार लेंगे यहाँ पर नेक्स्ट पेयर, और यहाँ पे हो जाएगा टू। अब टू से जाएगा थर्टी वन तो यहाँ पे चला जाएगा कितनी बार में, माइनस करिए, देखिए यहाँ पे हो जाएगा टेन, टेन में से फोर जाएगा सिक्स, टेन फोर सिक्स, यहाँ हो जाएगा फाइव फोर वन सिक्सटीन। अब यहाँ जीरो जीरो उतार लीजिए, अब यहाँ पे ऐड कर लेंगे तो मिलेगा हमें टू ट्वेंटी फोर और यहाँ पे टू आ चुका था। अब देखिए टू का टेबल पढ़िए, देखिए सिक्सटीन कितने में आ रहा है तो टू एट या सिक्सटीन होता है, लेकिन एट टाइम्स में नहीं जा पाएगा तो सेवन टाइम्स में, ठीक है। माइनस कर लीजिए टेन वन ट्वेंटी फोर, ऐड कर लीजिए सिक्स सिक्स ट्वेल्व हो जाएगा टू, और यहाँ पे देखते रहेंगे कितना आ गया है, वन टू सिक्स आ चुका है, एक बार और ले जाना है। तो अब देखिए यहाँ पर कितने बार जाएगा तो टू सिक्स या ट्वेल्व होता है तो सिक्स टाइम्स में नहीं जा पाएगा, फाइव से चला जाना चाहिए, मेरे ख्याल से फाइव से भी नहीं जा पाएगा, फोर से चला जाएगा बिल्कुल ही। माइनस कर लीजिए यहाँ पर टेन सिक्स फोर, अब हम यहीं पर छोड़ देंगे, सिक्स फोर हो गया यहाँ पर, क्योंकि अब हमारे फोर डिजिट्स मिल चुके हैं। बट हमें निकालना क्या है, अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालनी है जीरो पॉइंट जीरो वन सिक्स का, और अप्रोक्सीमेट वैल्यू थ्री डेसिमल प्लेस तक निकालना है तो जीरो पॉइंट वन टू सिक्स ले लेंगे हम। देखिए फोर का राउंडिंग ऑफ करेंगे तो कुछ नहीं जाएगा, जीरो इधर आएगा तो सिक्स में ऐड करेंगे जीरो तो सिक्स ही रहेगा। And this is your answer. Okay, fifteenth part zero point zero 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 six four. तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर डेसिमल के राइट साइड में फाइव डेसिमल प्लेसेस हैं, तो हमें एक और जीरो बढ़ाना पड़ेगा ताकि ये इवन नंबर ऑफ प्लेसेस हो जाएं और उसका पेयर हम बना सकें, ठीक है। डेसिमल के लेफ्ट साइड में केवल जीरो ही है तो इसका तो पेयर बनेगा नहीं, केवल जीरो ही रहेगा। ओके, और इसके आगे जो है हम चाहें जितने जीरो इसके पेयर बनाना चाहें बना सकते हैं, लेकिन हम एक ही पेयर रखते हैं यहाँ पर। ओके, तो जीरो मिल जाएगा पहले तो जीरो जीरो हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, जीरो फाइनली जीरो जीरो हो जाएगा, जीरो पॉइंट, इन दोनों जीरो को उतारेंगे जीरो जीरो, लेकिन जीरो जीरो में जाएगा नहीं कुछ, जीरो में जीरो ही रहेगा। इन जीरो को ऐड करेंगे जीरो ही रहेगा, और इसको ले जाने के लिए जीरो जीरो से ले जाएंगे तो जीरो जीरो मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो जीरो आ जाएगा, ख़त्म हो गया। फिर यहाँ पर ऐड करेंगे तो जीरो जीरो ही आएगा। फिर इसके आगे जो है सिक्स उतरेगा, है ना, जीरो सिक्स को उतारना है मतलब कि सिक्स उतरेगा। और फाइनली और जीरो पॉइंट देखिए एक बार जीरो यहाँ पे गया था, तो जीरो तो ये था और एक जीरो ये, तो जीरो हो गया एक और, और उसके बाद जो है फाइनली सिक्स में ले जाएंगे। देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया है, ध्यान से, अच्छा यहाँ पे कंफ्यूज यदि आप होंगे तो ध्यान से समझ लीजिएगा। ये इस जीरो में ले जाने के लिए जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, जीरो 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 हो गया, और सॉल्व करने पर तो जीरो ही आएगा, तो जीरो को रखना जरूरी नहीं है, हमने छोड़ दिया इसको। फिर ये दोनों जीरो को उतारेंगे पेयर में, दोनों जीरो उतारेंगे तो जीरो ये जीरो को जीरो से ही जाएगा ये। तो यहाँ पर जीरो रखने का मतलब कुछ नहीं है, बस मैं आपको दिखा रहा था कि यहाँ पर जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो जीरो आ जाएगा, फाइनली कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर कुछ नहीं आएगा। फिर उसके आगे वाले पेयर को उतारेंगे जीरो सिक्स को, तो जीरो सिक्स को उतारने का मतलब कि केवल सिक्स को उतारना, तो सिक्स हमने रख दिया यहाँ पर। और सिक्स में ले जाने के लिए हम जानते हैं किसे जाना पड़ेगा, टू चला, बिल्कुल टू चला जाएगा, टू टू जब फोर होता है तो यहाँ पर हो जाएगा zero point zero two, two two जब फोर, माइनस करिए यहाँ मिलेगा टू, और जो आगे वाला पेयर है उसको उतार लीजिए तो फोर जीरो, और यहाँ पे ऐड करेंगे मिल जाएगा फोर, ठीक है। तो अब इसके बाद क्या करेंगे, फोर का टेबल पढ़ेंगे, देखें ट्वेंटी फोर कितनी बार में आ रहा है, तो सिक्स टाइम्स में चला जा रहा है, तो फाइव टाइम्स मेरे ख्याल से अब माइनस करेंगे तो फाइव थर्टी हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है, फिफ्टीन। और फिफ्टीन के आगे फिर ये जीरो उतारेंगे यहाँ पर, और यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टी। तो फाइनली हमारा कितनी बार आ गया, जीरो टू फाइव, केवल एक ही बार ले जाना है, मतलब इसके बाद ख़त्म हो जाएगा। तो फाइव से ले जाएंगे तो फाइव से फिफ्टीन होता है, थ्री टाइम्स जा नहीं पाएगा, टू से ले जाएंगे, टू टू जा फोर, टेन में से फोर जाएगा, सिक्स होगा। तो अब जो है करने की जरूरत नहीं है क्योंकि टू यहाँ पे हम कर चुके हैं। तो फोर डेसिमल प्लेसेस तक हमने निकाल लिया है, हमारा काम हो चुका है। So square root of zero point zero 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 six four, ठीक है, is equal to zero point zero two five two dot dot dot, ठीक है। फाइनली हमें जो है अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालनी है, तो केवल थ्री डेसिमल प्लेसेस तक ही निकालना है, तो हम इसको लिख लेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू फाइव। ये टू जो है फोर्थ प्लेस का जो डेसिमल है वो लेस देन फाइव है, इसलिए राउंडिंग ऑफ करेंगे तो कुछ नहीं इधर आएगा, ये फाइव ही रह जाएगा, and this will be your answer. Okay, zero point zero one nine आपका सिक्सटीन्थ पार्ट, डेसिमल के राइट साइड में थ्री ऑड नंबर ऑफ डिजिट्स हैं, तो एक जीरो बढ़ा करके हम क्या करेंगे, पेयर बना लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम कुछ और भी पेयर यहाँ पर ऐड कर देते हैं क्योंकि हमें फोर डेसिमल प्लेसेस तक निकालना है। अब डेसिमल के लेफ्ट साइड में जो है एक जीरो है, जीरो को हम एक बार बार लगा लेंगे तो जीरो से चला जाएगा, कुछ नहीं आएगा यहाँ पर, यहाँ भी कुछ नहीं आएगा ऐड माइनस करने पे या फिर प्लस करने पर। तो जीरो वन नेक्स्ट वाले को उतार लेंगे, तो पहली बार जीरो से गया था, डेसिमल के आगे वाले को उतारेंगे इसलिए डेसिमल लगा देंगे, और यहाँ उतारेंगे तो केवल आएगा वन, क्योंकि जीरो वन को उतारना कोई अच्छी बात नहीं होगी। ओके, तो वन आ गया, वन में ले जाना होगा तो वन से वन में ले जाएंगे, तो वन से चला जाएगा बिल्कुल ही। वन वन जा वन, माइनस करेंगे जीरो आ जाएगा, नाइन्टी यहाँ पर उतार लेंगे नेक्स्ट वाला और इनको ऐड कर देंगे टू आ जाएगा। उसके बाद देखेंगे टू का टेबल पढ़ेंगे, देखेंगे नाइन्टी कितनी बार में आ रहा है, तो सॉरी नाइन कितनी बार में आ रहा है, तो टू फोर जा एट, फोर से चला जाएगा बिल्कुल। फोर से आई थिंक नहीं जा पाएगा क्योंकि अधिक हो जाएगा। Let us check. Four four जा सिक्सटीन का six, one carry over and four two जा एट, वन नाइन, नाइन्टी सिक्स आ गया। इसीलिए हम ले जाएंगे थ्री से, तो थ्री से चला जाएगा बिल्कुल ही। थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, सिक्सटी नाइन। यहाँ पे माइनस करेंगे, देखिए टेन, टेन में से नाइन जाएगा वन, ओके टेन में से नाइन जाएगा वन, और यहाँ पर एट हो गया, eight six two twenty one. Add कर लेंगे तो मिलेगा हमें सिक्स टू ट्वेंटी सिक्स, और ये थ्री से चला गया था, यहाँ पर रखेंगे थ्री। फाइनली हमारा ट्वेंटी वन आ गया। नेक्स्ट वाले जीरोज़ हम उतार लेंगे क्योंकि ये उतारना हमें है, जीरो जीरो आ गया। अब ध्यान दीजिएगा, टू का टेबल पढ़ेंगे, देखेंगे ट्वेंटी वन कितनी बार, टू टू नाइन जा नाइन टाइम्स चला जाएगा बिल्कुल ही, तो नाइन से ले जाइए, नाइन नाइन जा एट्टी वन का one, eight carry over, nine six जा fifty four, fifty four and sixty two आ जाएगा, एट कैरी ओवर, तो सिक्स कैरी ओवर, नाइन टू जा eighteen, eighteen and six twenty four, okay nine से बहुत ज़्यादा चला, ज़्यादा आ जा रहा है, ट्वेंटी फोर आ जा रहा है। सो हम थोड़ा सा नेक्स्ट एट से ले चलते हैं, एट से हो जाना चाहिए। एट इज़ सिक्सटी फोर का four, six carry over, eight six जा forty eight, forty eight and six fifty four, fifty four का four, five carry over and okay eight two जा सिक्सटीन, सिक्सटीन एंड फाइव ट्वेंटी वन, ये भी अधिक आ गया बिल्कुल, है कि नहीं, टू वन फोर फोर, मतलब कि सेवन से चला जाएगा फाइनली। तो हमें यही कभी कभी क्या करना पड़ता है ना, चेक करना पड़ता है। सेवन सेवन जा forty nine, nine four carry over and seven six जा forty two, forty two and six, forty two and six forty, forty six का six, four carry over, seven two जा फोर्टीन, फोर्टीन एंड फोर एटीन, यहाँ माइनस करिए टेन नाइन वन, यहाँ पे होगा नाइन सिक्स थ्री, यहाँ पे होगा जीरो हो गया है, फाइनली टेन हो जाएगा, टेन एट टू जीरो हो जाएगा, टू थर्टी वन। यहाँ ऐड कर लीजिए सेवन सेवन फोर्टीन, फोर्टीन का four, one carry over, six one seven two, यहाँ पर हम जीरो उतार लेंगे और यहाँ देखिए कितना आ गया, वन थ्री आ गया, सेवन, एक और बार ले जाना है बस। यहाँ पर देखिए टू का टेबल पढ़ेंगे तो twenty three, I think nine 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 जा।
माइनस करो, टेन में से टेन में से फोर जाएगा, क्या आएगा, मतलब हमारा आ गया zero point one three seven eight. So square root of zero point zero point zero one nine. देखिए यहाँ पर सेवन एट एट है वो फाइव से ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पर राउंडिंग ऑफ करेंगे तो ये जो सेवन है वो एट हो जाएगा और ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। Zero point one three eight यही आपका जो है। ओके, तो आपका जो क्वेश्चन है वो है सेवन अपान एट। तो पहले सेवन अपान एट को क्या करेंगे, कन्वर्ट कर लेंगे डेसिमल के फॉर्म में। कैसे कर पाएंगे, तो सेवन में एट से डिवाइड कर दीजिए, मतलब फाइनली जो है यदि सेवन में डिवाइड करेंगे एट से तो zero point eight seven five आ जाएगा। तो ऐसा डेसिमल में कन्वर्ट करने के बाद ही किसी भी रेशनल नंबर का आप लॉन्ग डिवीजन मेथड से Square रूट निकालिएगा। एट सेवन फाइव, देखिए यहाँ पर डेसिमल के राइट साइड में थ्री डिजिट्स हैं, तो एक जीरो बढ़ा करके हम पहले इवन नंबर ऑफ डिजिट्स कर लेंगे, मतलब फोर डिजिट्स, और उसका पेयर बना सकते हैं अब, ठीक है। और डेसिमल के लेफ्ट साइड में तो जीरो ही है, और इसके राइट साइड में जीरोज़ के पेयर चाहे जितना आप ऐड कर सकते हैं अब। तो फाइनली आप जीरो से डिवाइड करेंगे तो zero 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 ही हो जाएगा, यहाँ पर ऐड करेंगे तो कुछ नहीं आएगा, यहाँ पर कुछ ऐड नहीं हो पाएगा। <laughs> और डेसिमल के राइट साइड वाला जो है आप उतार लेंगे, एटी सेवन हो जाएगा यहाँ पे, एटी सेवन, और एटी सेवन में ले जाएंगे तो नाइन नाइन जा एट्टी वन, तो यहाँ पर आ जाएगा। देखिए सेवन में से सिक्स जाएगा, यहाँ पर कैंसिल आउट हो गया। फिफ्टी को उतार लेंगे नेक्स्ट पेयर, और यहाँ पर देखिए नाइन से किया था तो पहली बार तो नाइन लिखेंगे यहाँ पे, और सिक्स फिफ्टी में ऐड कर देंगे यहाँ पर तो हो जाएगा एटीन, एटीन थ्री जा थ्री हो जाए three and two five. Okay minus कर दीजिए, टेन में से नाइन जाएगा वन, यहाँ हो जाएगा फाइव, हाँ यहाँ पे फोर हो जाएगा फोर जीरो, और यहाँ पे वन, वन हंड्रेड वन आ जाएगा। अब क्या करना है, नेक्स्ट पेयर ऑफ जीरोस, यहाँ पे थ्री से चला गया था, अब दोनों को ऐड कर दीजिए, सिक्स हो जाएगा, एटीन फाइव या नाइन्टी होता है, माइनस करिए टेन, यहाँ पर ten four six nine, nine में से नाइन जाएगा जीरो, सेवन थ्री सिक्स, फिर से यहाँ पर उतार लेंगे दो जीरोस, यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो ये हो जाएगा जीरो सिक्स वन सेवन, हो जाएगा एट वन। ओके, अब इसके बाद जो है यहाँ पर कितनी बार आ गया, थ्री आ गया, फाइव आ गया। अब एक बार और ले जाना है तो एटीन के टेबल पढ़िए, देखिए कि सेवेंटी थ्री कितनी में आ रहा है, फोर टाइम्स में चला जा रहा है सेवेंटी टू, लेकिन फोर टाइम्स में नहीं जा पाएगा बिल्कुल, ये थ्री टाइम्स ही जा सकता है। ओके, फोर से आई थिंक चला जाता, let us check one time. यदि फोर से हम चेक करते हैं, फोर फोर सिक्सटीन का सिक्स हो जाएगा, वन कैरी ओवर।
ठीक है। तो अब यहाँ पर थ्री आ चुका है और और कुछ करना नहीं है। तो फाइनली हमारा so under root of zero point eight seven five जो कि इक्वल है under root seven upon eight के, इसकी जो अप्रोक्सीमेट वैल्यू आ गई है वह आ चुकी है zero point nine three five three dot dot dot. लेकिन हमें इसका अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालना है up to three decimal place, मतलब ये एग्जैक्ट वैल्यू आई है एक्चुअली, और यहाँ पर हो जाएगा zero point nine three five. केवल इस थ्री से इस थ्री के बाद वाले को कैंसिल कर देंगे क्योंकि थ्री जो है लेस देन फाइव है, सो इस फाइव में कोई चेंज नहीं होगा। And this is your answer. Okay, eighteenth part five upon twelve. तो फाइव अपन ट्वेल्व को पहले हम डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर पहले इसको लिख लेंगे यहाँ पर zero point four one six six six. अब ध्यान दीजिए सिक्स को हम उतने टाइम से लिखेंगे जितना कि पेयर बन सके, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर फोर्टी वन का पेयर बन गया, यहाँ पर सिक्सटी सिक्स का बन गया और इसका बन गया, फिर उसके बाद इसका बन जाएगा। इस तरीके से हम पेयर्स बना सकते हैं, ठीक है। तो हमने ये सबका पेयर बना दिया है और आगे जितने भी सिक्स आएंगे उसके अनुसार हम फिर से जो है पेयर बना सकते हैं। उतारेंगे यहाँ पर, पहले उतार लिए फोर्टी वन और फोर्टी वन में ले जाना है तो हमें ले जाना पड़ेगा सिक्स से, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, तो अब ये हो जाएगा फोर वन फाइव, ट्वेल्व फोर जा, फोर जा जो है फोर्टी एट होता है, तो फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस कर देते हैं तो सिक्स में जीरो हो जाएगा यहाँ पे, और ये हो गया two one one two eight, और यहाँ फाइनली हम इसके आगे वाले पेयर को उतार लेंगे। अब देखिए ट्वेल्व को ट्वेल्व पढ़ेंगे और देखेंगे सेवेंटी कितनी बार में आ रहा है, तो यहाँ पर तो हमारा आ गया ये फाइव चला गया यहाँ पर, यहाँ पे माइनस करिए सिक्स फाइव वन, ठीक है। अब जो है इसके बाद इसको ऐड कर लीजिए तो ये मिल जाएगा टेन, ठीक है, वन टू नाइन जीरो। अब यहाँ पर सिक्सटी सिक्स जो लास्ट पेयर है इसको उतार सकते हैं आप, मतलब कि आप चाहें जितनी बार चाहें उतनी बार आप सिक्स सिक्स को उतार सकते हैं, ठीक है। तो वन टू नाइन जीरो ये हो गया। अब करना क्या है कि यहाँ पर देखना है ट्वेल्व का टेबल कितनी बार पढ़ेंगे सिक्सटी फोर आ जाए, तो फाइव टाइम्स में सिक्सटी फोर आ जाता है, सॉरी सिक्सटी आ जाता है।
माइनस कर लीजिए तो सिक्स सिक्स जीरो, तो हमारा आ गया है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड फिफ्टी। तो खैर हमारा फोर यहाँ पर आ चुका है। फाइनली हमने फोर प्लेसेस तक डेसिमल निकाल चुके हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर फाइनल लिख सकते हैं सिंस सो। अभी हम इसको क्या करेंगे कि राउंडिंग ऑफ कर लेंगे और हमारा जो है आंसर आ जाएगा। तो फाइव अपॉइंट ट्वेल्व इसकी जो वैल्यू है वो हो जाएगी zero point six four five. This will be your answer. Okay, nineteenth question, two whole one upon two. देखिए यहाँ पर टू होल वन अपॉन टू को हम लिख सकते हैं two plus one upon two, और यदि हम इसको डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो two plus one upon two को लिखना होगा जीरो पॉइंट फाइव, और यदि आप ऐड करोगे तो मिलेगा आपको टू पॉइंट फाइव। और आप जानते हो कि टू पॉइंट फाइव जो है आपके नाइन्थ वाले क्वेश्चन में आई एक्स एग्जैक्टली इक्वल है, एग्जैक्टली सेम है टू पॉइंट फाइव। तो उसमें जैसे मैंने किया है ठीक वैसे ही इसका कर लेंगे, बस इसको डेसिमल में कन्वर्ट करने पर मिलेगा हमें two point five and this is equal to ninth question, ठीक है। तो इसको भी ठीक हम डेसिमल में पहले कन्वर्ट कर लेंगे, तो डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो मिलेगा हमें two eighty seven plus five upon eight is equal to two eighty seven, मतलब कि इसका निकालना है two eighty seven point six two five का, तो इसका हमें निकालना होगा। चलिए हम इसको लिख लेते हैं पहले। यहाँ पर पेयर बना लेंगे, तो इसके लिए डेसिमल के राइट साइड में यहाँ पर जीरो बढ़ाना पड़ेगा, उसके बाद हम पेयर बना पाएंगे। उसके बाद एक और पेयर बना लीजिए और एक और पेयर बना लीजिए। आफ्टर that decimal के लेफ्ट साइड में भी हम पेयर बना लेंगे और इसका टू का तो पेयर बन नहीं सकता, तो हम यहाँ टू के लिए वन वन ले जाएंगे वन से, तो यहाँ मिलेगा वन और वन यदि माइनस करेंगे टू में से तो मिलेगा वन, और ये एटी सेवन हम यहाँ पर उतार लेंगे। उसके बाद वन वन को ऐड कर लेंगे, टू मिल जाएगा। फिर टू का टेबल पढ़ेंगे और देखेंगे कि एटीन कितनी बार में आ रहा है, तो टू नाइन जा एटीन, नाइन से चला जाना चाहिए, लेकिन नाइन से माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा। अब नेक्स्ट वाला पेयर जो है हम डेसिमल के बाद वाला उतार लेंगे सिक्सटी टू, अब यहाँ पर ऐड कर देंगे तो मिलेगा हमें थर्टी टू, और यहाँ पर हो जाएगा वन, वन के बाद जो है सिक्स टाइम्स किया था और डेसिमल के बाद वाला अब उतार चुके हैं तो यहाँ पर डेसिमल लगा देंगे, ठीक है। जब भी डेसिमल के बाद वाला हम अंक उतारे रहेंगे तो उसके बाद जो है हम डेसिमल लगा सकते हैं। अब यहाँ पर देखेंगे थर्टी टू से कितनी बार में जाएगा, तो थ्री का टेबल पढ़िए, देखिए थर्टी वन कितने में, नाइन में, नाइन से चला जाना चाहिए, लेकिन नाइन से देखते हैं। अब यहाँ माइनस कर दीजिए, टू में से वन जाएगा वन, सिक्स में से जीरो जीरो हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा इलेवन, इलेवन से आ जाएगा टू, और यहाँ पे हो जाएगा तो ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा। और फाइनली जो है हम यहाँ पर आगे उतारेंगे फिफ्टी फाइव ज़ीरो, ठीक है। और ये नाइन टाइम्स गया था तो जीरो पॉइंट के डेसिमल के बाद जो है नाइन लिख देंगे। ऐड कर दीजिए, नाइन नाइन एटीन हो जाएगा, एटीन का eight, one carry over and two और थ्री हो जाएगा, ठीक है, थ्री हंड्रेड थर्टी एट। अब यहाँ पर देखना है कि कितने से जाएगा, तो थ्री का टेबल पढ़िए, देखिए ट्वेंटी कितनी बार में आ रहा है, तो इतना हो गया। अब उसके बाद जो है हम यहाँ फाइव रख देंगे। अब यहाँ पर जीरो जीरो उतार लेंगे और यहाँ पे ऐड कर लेंगे तो ये मिलेगा जीरो। अब किससे ले जाएंगे, तो थ्री का टेबल पढ़िए, देखिए थर्टी टू, तो नाइन से चला जाना चाहिए बिल्कुल ही, तो नाइन से चेक कर लेते हैं, let us check. Nine nine eighty one का वन, एट कैरी ओवर, फिर यहाँ पे माइनस करेंगे तो टेन वन नाइन, यहाँ पे डबल जीरो फिर से उतारेंगे हम। अब this is the last one we will carry out. Okay, तो यहाँ पे ऐड कर लेते हैं तो नाइन नाइन एटीन हो जाएगा, एटीन का एट हो जाएगा, वन कैरी ओवर। अब यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे फिर से, तो अब यहाँ देखिए थ्री का टेबल पढ़िए, देखिए सेवनटीन कितनी बार आ रहा है, तो थ्री फाइव या फिफ्टीन होता है, तो फाइनली हमें मिल जाएगा इतना और ये। तो अब जो है कुछ करना नहीं है, तो फाइनली हमारा यही आंसर आ चुका है। तो सो हम यहाँ लिख सकते हैं कि square root of two eighty seven whole five upon eight is equal to इतना, मीन्स ये आ जाएगा sixteen point nine five nine five dot dot dot. इसको हम अप्रोक्सीमेटली जो है थ्री डेसिमल प्लेसेस तक यदि लेंगे तो सिक्सटीन पॉइंट नाइन फाइव, देखिए यहाँ फाइव है तो ये हो जाएगा टेन, मतलब कि ये हो जाएगा सिक्स, मतलब कि ये हो जाएगा सिक्स। देखिए यहाँ पर ये फोर्थ प्लेस पर क्या है, फाइव है, तो मतलब कि एक वन जो है इस नाइन में जोड़ेंगे, यदि नाइन में वन ऐड करेंगे तो ये टेन हो जाएगा, टेन होगा तो जीरो हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पर फाइव है तो सिक्स हो जाएगा, मतलब कि ये पूरा जो है सिक्सटी हो जाएगा, राइट। तो ये हो जाएगा sixteen point nine six zero and this is your answer.